तो ये तस्वीरों तो आपने देखी इन तस्वीरों का पूरा विस्टेशन करेंगे आज राथ साड़े नौ बजे तो आप जुड़े रहेगा तो कि शुरुवात एक और लीड स्टोरी से हम कर रहे हैं शुरुवात अजमेर शरीफ दरगा में हिंदू मंदिर होने के दावे के फैक्ट चेक के साथ क्या अजमेर शरीफ दरगा वास्तव में एक्ष्य मंदिर है क्या अजमेर शरीफ दरगा प्राचीन मंदिर को तोड़ कर बनाई गई थी कि अजमेर शरीफ दरगा मंदिर के खंडहरों पर बनाई गई है ये तमाम वो सवाल हैं जिनके जबाब तलाशी जा रहे हैं और हिंदू से न यही दावा कर रही है और इन दावों के आदार पर राजिस्थान की अदालत में ख्वाजा मुहनदीन चिष्टी दरगा को मंदिर घोशित करने की मांग की गई इसी याचिगा में मांग की गई है कि दरगा में हिंदूं को पूजा का अधिकार मिले इसी याचिगा में मांग की महादेव शिव को दुबारा विराजमान किया जाए इस याचिका मैं मांग की ASI को दरगा के वैग्यारिक सर्वेशन का निर्देश भी दिया जाए दरगा कमेटी का कबजा हटाने की मांग भी की गई यानि अब ग्यान वापी परीसर के तरह अजमेर शरीफ दरगा पर भी हिंदू संगटों ने दावा ठोक दिया लेगे इस दावे का अधार क्या है इस दावे में कितना दम है तो Zee News ने अजमेर शरीफ दरगा में प्राचिन मंदिर होने के दावों का एतिहासिक साक्षों के आधार पर फैक्ट चेक किया है रिपोर्ट आप दो अजमेर शरीफ दरगा सूफी संग्टों ने अजमेर शरीफ दरगा पर अपना दावा ठोक दिया हिंदू सिर ने अजमेर शरीफ दरगा पर मंदिर होने का जो दावा पेश किया उसमें बड़ी दलिल ये ति किसी भी मुस्लिम किताब में ये दरगा का निर्मान खाली जगह पर किया गए इससे ये साफ होता है कि दरगा का निर्मान किसी अन्य इमारत को बदल कर किया गया और हिंदू सिनका दावा ये कि बहाँ एक श्वबंदर था जिसे मुस्लिम आकरवनकारियों ने निश्ट किया और फिर दरगाह बना लेकिन हिंदूों की दावे ने अजमेर शरीफ दरगाह के मैनेजमेंट को भरका दिया अजमेर शरीफ दरगाह के बारे में क्या लिखा है अजमेर शरीफ दरगाह के बारे में क्या लिखा है जब हमने इसकी चानबीन की तो हमें राजिस्थान के मशहूर इतिहास का हर विलास शार्दा के किताब अजमेर हिस्टॉरिकल एंडिस्रिप्टर मिली जो वर्ष 1911 में छपी थी इस किताब में चैप्टर नंबर आठ में अजमेर शरीफ दरगाह के इतिहास से लिखर वास्तु कला के बारे में बताया गया किताब के पेज नंबर 88 पर लिखा है कि दरगाह शरीफ परिसर में स्थट बलंद दर्वाजा हिंदू इमारत के अवशेसों से बना है दरगाह की तीन मंजिला छतरी की बनावट और इसके के पत्थर हिंदू मंदिर होने की तरफ इशारा कर रहे पेज नंबर 89 पर लिखा कि दरगाह परिसर में मौझूद दर्वाजा और बाकी के परिसर का निरमान भी हिंदू-मंदिर के खंमों से हुआ इसी पेच पर दावा ये कि दरगाह का निर्मान भी इस्लामिक काल के हिंदू मंदरों के अवशेशों से किया गया है और आगे लिखा कि दरगाह का निर्मान हिंदू मंदर में कुछ बदलाब करके और कुछ जोड़ कर किया गया है विल्कुल स्प्रस्ट हैं अभी हो गया रहा है कोई नहीं की वज़े से एक के बाद एक इसूज आ रहे हैं और हिंदु को अपने साथ हुए अन्याय का प्रतिकार करने के लिए न्याय की डिमांड करने के लिए बार-बार कोड के दर्वाजय करना पढ़ रहा है बहुत करना और हिंदू मंदिर घोशित करवाना एक लंबी कानूनी लडाई है लेकिन एक बात ताय है कि मस्जिद और दरगावों पर दावों के लिस्ट में अब एक नाम और जुडने जा रहा है शिवंग मिश्वा के साथ प्योर रिपॉर्ट जी में जीनिर्स